हीरो बढ़ने के लिए जरूरी नहीं कि हम सरहद पर हों या खेल के मदान में हों हम जहां भी हैं जिस प्रिष्थिती में भी हैं कुछ अलग या कुछ अनोखा कर सकते हैं मैंने मजदूरों को जबान देती हैं अब जो होगा कानूनी होगा दूसरे चरण की मतखननला के बाद सत्पाल स्वाण को क्यारा सो चोक्तिस और विजिंदर राम को दस सो इकत्तर मतपराप्त होई है अरे यो कैसी बरात हुई ना बैंड ना बाच्चा ना गोडी ना सेरा वो ऐसा है जी के हमारे घर में श्री राम चंदर जी पैदा हुए है आपने शादी में फोटो क्यों ने किछ वह है उस टेम तुम हसने रही थी ना इसलिए मननक कलती है अब आखे मेरी दुझे ढूड़ा करे तू मिले ना इसा है जी आपकी बेट्टी के जिम्मेतारी अब मेरी मैंनी चाहता कि मेरा को इस सब्ध या कोई आच्रण आपका अपमान करें अपमान तो तू कर रहा है पिता आप लोग उनकी खड़ी फसल में डंगर छोड़ देते हो हमने उनकी खड़ी फसल पर डंगर नहीं छोड़े थे इनको इतनी सी बात समझ में नहीं आरे के इनका समाज इनको अपने ही बेटे से लड़ा रहा है तेरी प्राब्लम ये शराव है जिस दिन छोड़ देगा न सब ठीक होज़े या करण की भूमी है यहां अपनों के दिए अपनों से लड़ नहीं पड़ेगा ऐसा है वकील साब आप मुझसे जो मरची करवा लो पर ये राजनीती मुझसे नहीं कीचड से कीचड साफ नहोता जी आप लोगों को ऐसे काम में आगे आना चाहिए आदमी को शक्ती उसके मन से मिलती है अगर ये इतनी बुरी चीज है तो पापा क्यों बित्ते है माँ तुछ भी हो जा इस आदमी को तो रोखना ही पड़ेगा मैं इसने अपनी राज नितिक शक्ती बढ़ाने के लिए सरकार के खिलाव धर्ना दे रखा है ये जो पपर शेर होता है न या तो ये खुद मर जाता है या मार देता है मगर अपना इलाक का नहीं छोड़ता है सत्पाल चोहान नाम है मेरा पृत्वी राज चोहान के बंसच बंद आखों से तीर चलाने व झाल का